पार्टी के नाम पे करोणों रुपए खर्च कर दिया जाता है। उसको कहा है कि हम ये करेंगे वो करना पड़ेगा। वैसी व्यवस्ता होना थोड़ा अभी तो मुश्किल लगता है। कोई करोणों रुपए चंदा दे देगा और आप से कोई अपेक्षा नहीं करेगा। ये सुचना ही गलत है। किसी को जरासा भी हरासमेंट हो रहा हो। वो अपना वीडियो बनाए, फोटो बनाए और वो सम्मिट कर दे। अपने अप सौ मिनिट के अंदर उसका वो निराकरण मी होगा। मुख्यबाजी भिंगा मुश्ती होती ही रहती है। रोज पॉलिटिकल पार्टी एक दूसरे को गाली देते रहते हैं, एक दूसरे को वो करते रहते हैं, कोई नहीं कोई चुनाओ होता रहता है। अपने दूसरी सामाजिक भूमिकाओं में जाएंगे। अपने दूसरी सामाजिक भूमिकाओं में जाएंगे लेकिन सरगारी भूमिकाओं से परहेज उनका कानूनी तोर पर रहेगा। ये इंडिविजुलिस्टिक ज्यादा है कि कोई सोचे कि इस पर रिफॉर्म होना चीज़ अभी तक नहीं हुआ तो हम फिर से उसको रिमाइंड करें, कुछ बताएं। ये चीज़ होनी चाहिए, लेकिन अभी नहीं हुई है। बाकी मुझे लगता है कि चुकि एक बार लिखा जा चुका है, तो अगर हमारे जो लॉमेकर्स हैं, पार्लमेंट हैं, अगर वो उस पर भी संग्यान लेते हैं और उस पर कुछ करते हैं, तो मुझे लगता है ये अ अच्छी पहल होगी. आपका रिकारिमेंट प्लान क्या होगा? निमंतरन आया है कि मैं वहाँ पर कुछ बोलूँ, एन्वल इंडिया कॉन्फरेंस में, तो उसको भी मैंने स्विकार किया है, वह हम भी जाके बताएंगे कि हम लोग क्या कर रहे थे और क्या करने वाले हैं, तो बेसिकली वही चीज़ जो आपने कही है, कि सामाजिक सरोकार के कामों में जुड़े रहना, क्योंकि देश की उन्नती में, देश की प्रिगती में, हर इंडिविज्वल स्टेक होलर है, और उसे जीजान से कोशिश करनी चाहिए, जितना भी वह कर सके, ताकि अपना देश आगे बढ़ सके, उसके तरफ ध्यान देना है, और वही करना है सरकारी जिम्मेदारी अगर सरकार ओफर करती चाहिए, या अगली कोई भी सरकार, अगर आपको ओफर करती, कोई बड़ी जिम्मेदारी, तो क्या सुईकार करेंगी? जो चुनाव आयोक के निश्पक्षता वाले काम करते हुए, किसी भी तरह से विपरीत रूप से उसको प्रुहावित नहीं करेगा, उस तरह का काम ले सकता हूँ और उसको करूँगा, बाकी तो कोई भी ऐसी चीज जो सिर्फ इसलिए दी जा रही है कि आप ऐसा कर देंगे अब ऐसा कर देंगे, वो तो ठीक नहीं है, वो नहीं सुईकारे होगा. आप मदब प्रदेश से हैं, मदब प्रदेश का कली का जो आज हन्रोगोन च्छापा भी है, कि एक CS के रिटायर होने से पहले, उसका रिटायर्मेंट प्लान सरकार ने बना दिया, ये परंपरा ही ना चल गई है, चाए वो मुक्ष सचिप के लिए हूँ, चाए पुलिस मह प्रदेश के लिए, दोनों के लिए रिटायर्मेंट प्लान सरकार पहले से सोच लेती है, आपको नहीं लगता है कि ये गलत परंपरा मदब प्रदेश में सुरूर हो गई है, इससे दूसरी दूसरी से भी देखा जा सकता है, कि जो सिविल सर्वेंट्स शेप होते हैं धीर दीरे, प्रिशिक्षन के बाद, अपने फॉर्मेटिव एर्स में, एस डीम, डीम के रूप में, फिर बाद में सचेव, प्रमुख सचेव के रूप में, मुख सचेव के रूप में, तो उनकी जो ग्रोथ होती है, उस से भी पूरा सिस्टम ये अनुमान लगा लेता है, कि ये व्यक्ति अगर इस ट्रैजेक्टरी में जाएगा, इस दिशा में जाएगा, तो वो प्रदेश के, देश के हित में होगा, समाज के हित में होगा, तो अगर उस तरह का प्लान बनाया गया है, उस तरह से सोचा गया है, उस तरह से अबजेक्टिवली सोचा गया है, तो य देश हित में हैं प्रदेश हित में हैं समाज के हित में हैं लेकिन अगर ये निहित स्वार्थों की पूरती मात्र के लिए सोचा गया है तो गलत है इसमें कोई ये ब्लैंकेट वो ओपिनेंट नहीं दी जा सकती कि ये पूरी तरह सही गलत है एक रास्ट एक चुनाओ बहस पिछले पांस से दस साल से उठ रही है आप भी उस बहस में आपने भी कही नगाई एक समर्थन दिया तो क्या लगता है इसकी क्या एक अगर हम कहें ग्राउंड व पूछा था कि वन स्टेट वन एलेक्शन वन नेशन वन एलेक्शन ये करने के लिए क्या करना हो तो कमिशन ने उस समय को सारे सुझाओ दिया थे कि इस तरह के संशोधन संभिधान में करने होंगे इस तरह के संशोधन रिप्रेजेंटेशन आफ पीपिल आक्ट में करने हो है अगर ये दोनों संशोधन हो जाते हैं तो फिर लोजिस्टिक इशूज आएंगे कितनी इलक्रोनिक वोटिंग मशीन और बीवी पैट लगेंगी कितने सेंट्रल पेरा मिलिटरी फोर्स की कंपनीज लगेंगी कितने पोलिंग परसनल लगेंगे कितने अफजर्वर्स लगेंगे उनकी संख्या में किस तरह का बदलाओ होगा और उसके लिए हमें क्या क्या करना होगा ये सारे सुझाओ उसमें कमिशन ने उपलब्द कराए थे और आशा थी कि सरकार उस पर कुछ ना कुछ आगे कहल करेगी लेकिन चुकि सम्विधान और कानून में संशोधन अभी तक नहीं हुआ तो कमिशन कानून के दाइरे में रहते हुए जो भी चुनाओ डियू हुए उनको छे मीने के पहले ही प्रक्रिया शू करके उन्हें पूरा कराया तो इसलिए वन नेशन वन इलेक्शन की धारणा फली भूत नहीं हो पाई लेकिन अगर देखा जाए तो संभावना की बात इसमें नहीं है क्योंकि हमारे देश में ही 1952 में, 1957 में, 1962 में, 1963 में वन नेशन वन इलेक्शन ही हुए, लोकसवा बिधान सवा एक साथ ही हुए इसलिए संभावेत है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें दूसरे क्या है कि इसमें ऐसा लगता है, अभी कोई empirical study तो नहीं है कि कितनी बचत होगी, कितना वो होगा, लेकिन ऐसा subjective impression लगता है कि अगर वन नेशन वन इलेक्शन हुए, तो लगभग साढ़े चार साल सरकार को, राजनितिक दलों को, अपनी भूमिका को, पूरे प्रिभावी ढंग से निभाने का अफसर मिलेगा अभी तो रोज, मुक्के बाजी धिंगा मुश्ती होती ही रहती है रोज पॉलिटिकल पार्टी एक दूसरे को गाली देते रहते हैं, एक दूसरे को करते रहते हैं, कोई ना कोई चुनाओ होता रहता है तो उन्हें अपने काम पर, अपनी भूमिका पर, कंसेंट्रेटिड होके काम करने का मौका ही नहीं मिलता इस साल तो 2018 में जब मैं चीफ इलेक्शन कमिशनर रहा, कंटिनुस चुनाओ रहा है जनवरी में जैसे ही चार्ज लिया तो त्रिपरा, मेगालाए, नागालन्ड का चुनाओ था जैसे ही वो पूरा हुआ, करनाटक का चुनाओ चलू हो गया करनाटक का पूरा होते ही, यह पांच राज जा गए, मदबरदेश, 37 गड़, राजस्तान, मिजोरम और तिलंगाना तो समय ही नहीं मिलता, दूर गामी, परिणामों को देने वाले, सुधार की तरफ जाने का, सोचने का, समय ही नहीं मिलता तो जब हमें समय नहीं मिला, इलक्शन कमिशन को, तो सरकार में, या राजनेतिक दिल में तो समय मिलने की और भी संभावना नहीं है तो मुझे लगता है कि इस दिशा में सोचा जाना चाहिए, सारे राजनेतिक दिलों को बैठ के बात करनी चाहिए, सहमती बनानी चाहिए और देश हित में, इस तरह कोई निड़ने लेना चाहिए, जो कि लोकतंदर को सुद्रण करने के साथ, इस तरह के विसंगतियों को दूर कर सके इसमें ये बात कुछ वाटर से आई थी, कि कोई वेव होगी अगर और वन नेशन वन इलेक्शन हुआ तो एक ही पार्टी सारा ले जाएगी, वो इंपिरिकल एविडेंस से प्रमानेत नहीं है, क्योंकि 2014 में भी लोक सभा के साथ पांच राज्यों के चुना हुए, आपने पार्चल में और अलग पार्टी को मेज़ॉरिटी मिली, तो हमारी जंता, हमारा वोटर बहुत ज्यादा इनलाइटिन है, बहुत ज्यादा मेच्वर हो गया है, इसमें विश्वास रखिया, ये कभी भी किसी वेव से प्रभावित नहीं होगा, ये बड़े पार्टी के नाम पे करोणों रुपए खर्च कर दिया जाता है, पार्टी के कैंडिडेट के रूप में खड़ा होता है, वो ज्यादा जीतते हैं, जो इंडिपेंडेंट खड़े होते हैं, वो कम जीतते हैं, पंचा चुनाओं में, दस बंदरा गाड़ियां यूज होती है लाखों खर्चा होता है, क्यों होता है? क्योंकि उसे सरपंच को मालूम है, कि अगले पांच साल में इस से दस गुना कमा लेंगे, वो व्यवस्ता बनी रहेगी, कानून बना लीजे, कुछ भी कर लीजे, वो सफल नहीं होगा, सारे स्टेक होल्डर्स अपने अपने ग्रू कास्मेंट हो रहा हो, वो अपना वीडियो बनाए, फोटो बनाए और वो सम्मिट कर दे, अपने आप सौ मिनिट के अंदर उसका वो निराकरणमी होगा, मुख्य बाजी धिंगा मुष्ती होती ही रहती है, रोज पॉलिटिकल पार्टी एक दूसरे को गाली देते रहते हैं को इनको इचना होतारता